मूवी की शुरुआत में हम एक जेल देखते हैं जहां एक शख्स सभी कैदियों से 10-10 डॉलर लेकर उनकी चिट्ठी ले रहा होता है, जिसे वो उन कैदियों के घर वालों को पोस्ट करता है। अब इसके बाद वो शख्स पेंटर नाम के एक आदमी के पास जाता है जो उसी जेल में बंद होता है। पेंटर भी उसे अपनी चिट्ठी देता है, लेकिन वो शख्स उसकी चिट्ठी को लेने से मना कर देता है क्योंकि पेंटर के पास $10 नहीं होते। जिस पर अब उसके सामने वाला कैदी उसकी मदद करने के लिए तबीयत खराब करने का नाटक करता है, जिससे कि उस शख्स का सारा ध्यान उस दूसरे कैदी की तरफ चला जाता है। जिसी का फायदा उठाते हुए पेंटर अपनी चिट्ठी को बाकी चिट्ठियों से मिला देता है, जिसके बाद वो शख्स उन चिट्ठियों को लेकर वहां से चला जाता है। फिर कुछ दिनों बाद हम एक लेडी ऑफिसर को देखते हैं जिसका नाम हो होता है, जो पेंटर को जेल से रिहा करने के लिए आई होती है। वो पेंटर को लेकर अपने ऑफिस जाती है, जहां पहुंचकर वो उससे जेल जाने की वजह पूछती है, जिस पर पेंटर बड़े ही डरावने अंदाज से उन्हें ये बताता है कि यदि उसने ये बात उसे बता दी तो उसका मालिक यहाँ मौजूद हर शख्स को मार देगा। लेकिन वो इसे मजाक समझते हुए उसे फिर से जेल में डलवा देती है। वहीं आगे हम देखते हैं कि जो ऑफिसर पेंटर को जेल ले जा रहा होता है वो पेंटर को मार के बेहोश कर देता है, जिसके बाद वहाँ कुछ लोग आकर उस पूरी जगह की जांच करते हैं। जिसके बाद हमें पता चलता है कि वो पेंटर को एक झूठे केस में फंसाना चाहती थी, जिससे उसको फांसी की सजा हो जाए। दूसरी तरफ पेंटर से मिलने के लिए एक महिला रिपोर्टर आती है जो पेंटर से उसके बारे में कुछ सवाल पूछती है, जिस पर पेंटर अपने बारे में शुरुआत से बताना शुरू करता है। और फिर ये मूवी कुछ साल पीछे चली जाती है। यहाँ हम देख पाते हैं कि पेंटर काफी गरीब है। वहीं हम उसकी पत्नी ने हम योन को भी देखते। दरअसल पेंटर तस्वीर बनाया करता था जिसे बेचकर वो किसी तरह अपना गुजारा कर रहा होता है। वो काफी कोशिश करता है कि उसकी बनाई पेंटिंग किसी तरह बिक जाए, पर कोई भी उसकी पेंटिंग्स खरीदने को तैयार नहीं होता, जिस कारण एक दिन उसके और योन के बीच बहस हो जाती है। इसलिए पेंटर उससे नाराज होकर कहीं चला जाता है, जिसके बाद योन उसे ढूंढने की बहुत कोशिश करती है और पेंटर के मिलते ही उसकी पत्नी उसे विश्वास दिलाती है कि वो उसकी पेंटिंग्स को बेचने में मदद करेगी। फिर वो एक आर्ट एग्जीबिशन में जाता है जहां वो अपनी पेंटिंग्स को बेचने की कोशिश करता है, लेकिन यहाँ भी उसे नाकामी मिलती है। इसलिए वो निराश होकर अपने घर आ जाता है। पर घर आते ही वो योन को किसी से बात करते हुए सुनता है, जहां योन किसी व्यक्ति को सारी पेंटिंग दिखा रही होती है। फिर योन पेंटर को उस शख्स के बारे में बताता है जिसका नाम ली होता है, जो काफी बड़ा व्यापारी है। योन उससे बताती है कि ली एक एग्जीबिशन कर रहा है जिसमें उसकी पेंटिंग्स रखी जाएगी। फिर आगे हम योन और पेंटर को उस एग्जीबिशन में देखते हैं, जहां बहुत से लोग उसकी पेंटिंग्स को देखकर उसकी काफी सराहना कर रहे होते हैं। पर तभी ली वहां आकर उसकी एक पेंटिंग का मजाक उड़ाने लगता है, जिससे नाराज होकर यूं ली को भला बुरा कह देती है। वहीं अपनी बेइज्जती होता देख ली गुस्से में वहां से जाने लगता है, जिस पर पेंटर उसे योन की तरफ से माफी मांगता है। जिसके बाद ली उसे एक पेंटिंग दिखाकर सवाल करता है कि क्या वो इसे बना सकता है। इस पर अब पेंटर उस तस्वीर को बनाने के लिए तैयार हो जाता है और फिर हम देखते हैं कि पेंटर हूबहू उसी तरह की तस्वीर बनाकर ली को दिखाता है, जो देखकर ली एकदम दंग रह जाता है और उसकी कला से प्रभावित होकर वो उसे अपने साथ काम करने का प्रस्ताव देता है, जिस पर पेंटर तैयार हो जाता है। अब पेंटर घर आता है और योन को ली के प्रस्ताव के बारे में बताता है, लेकिन योन उसे ली के साथ काम करने से मना कर देती है, जो बात पेंटर को बिल्कुल पसंद नहीं आती। लेकिन योन की बात मानते वो ली को मना करने के लिए उसे मिलने जाता है। पर यहाँ ली पेंटर से $1 की हूबहू तस्वीर बनाने को कहता है, जिस पर पेंटर उसे साफ इनकार कर देता है। लेकिन ली के काफी समझाने पर वो तैयार भी हो जाता है। फिर ली उसे अपने टीम से मिलवाता है जो नकली नोट को छापने में उसकी मदद करेंगे। फिर इसके बाद पेंटर डॉलर की तस्वीर बनाने में लग जाता है और कई दिनों की मेहनत के बाद वो हूबहू $1 के नोट की तस्वीर बना ही लेता है। और ये अचीव करने पर बाकी लोग उस तस्वीर से मेटल की प्लेट बनाते हैं, जिसके जरिए वो लोग नकली नोट छाप सकते हैं। अब ली एक आदमी के पास जाकर डॉलर के लिए इस्तेमाल होने वाला कागज खरीदता है, जो मिलने पर सब बहुत खुश हो जाते हैं। वहीं पेंटर योन से मिलने के लिए अपने घर जाता है, लेकिन उसकी पत्नी घर में नहीं होती। फिर अगले सीन में हम ली को देखते हैं जो पेंटर को कहीं ले जा रहा होता है, लेकिन रास्ते में वो अपनी गाड़ी रोककर पेंटर को एक बैग देता है, जिसके बाद वो खुद मास्क पहनकर बाहर चला जाता है। वहीं इधर पेंटर उस बैग को खोलता है तो उसमें उसे एक मास्क और एक बंदूक मिलती है, जो देखकर वो काफी डर जाता है। तभी उसकी तरफ गोलियां चलने लगती है और अब हमें पता चलता है कि ऐसा क्यों हो रहा है। दरअसल ली यहाँ पर एक वैन को लूटने आया होता है जिसमें नोट छापने वाली असली इंक होती है। यहाँ ली और उसकी टीम सभी पुलिस वालों को मार देते हैं, जिसके बाद ली इंक को लेकर वहां से चला जाता है। और जब कुछ देर बाद वहां पर और भी पुलिस वाले आते हैं तब हम उसमें हो को भी देखते हैं, जिसकी नजर दूर मौजूद एक टावर पर जाती है जहां एक कैमरा लगा होता है और इस कैमरे के फुटेज से उन्हें चोरी के बारे में पता चल जाता है। वहीं दूसरी तरफ पेंटर उस इंक की मदद से असली नोट की तरह दिखने वाली नकली नोट बना लेता है, जिसी बीच ली एक शख्स से मिलता है जिसका नाम जनरल होता है। और तभी पेंटर की नजर जनरल की असिस्टेंट पर जाती है, जो कोई और नहीं बल्कि योन ही होती है। आप पेंटर ली को सारी नोट दिखाता है जिसे वो असली नोट से मिलाता है और दोनों में कोई फर्क नहीं होता। जिसके बाद ली और पेंटर उन नोटों को लेकर बहुत से देशों में बेचना शुरू कर देते और डॉलर की डिमांड होने के कारण वो नोट दूसरे देशों में भी बिक जाते हैं। अब अगले सीन में ली पेंटर को साथ लेकर जनरल के पास जाता है, जहां अंदर जाने से पहले वो पेंटर के हाथों में एक बॉम्ब दे देता है कि यदि कोई गड़बड़ हो तो उस बॉम्ब के कारण सभी मारे जाए। जिसके बाद ली अंदर जाता है और उसकी जनरल से बातें होने लगती है। यहाँ हमें पता चलता है कि ली के पिता को जनरल नहीं मारा है, जिस कारण ली यहाँ पर अपना बदला लेने आई है। और इस बात का पता चलते ही जनरल उन दोनों को मारने के लिए कहता है, जिस पर पेंटर अपने हाथ में पकड़ा हुआ बॉम्ब उनकी तरफ फेंक देता है। जिसके बाद अब दोनों के बीच में घमासान लड़ाई शुरू हो जाती है। लेकिन जनरल के गार्ड्स ली और पेंटर पर भारी पड़ते और जनरल बस ली को मारने ही वाला होता है, पर तभी ली की टीम वहां पहुंच जाती है, जिनकी मदद से ली अब जनरल पर भारी पड़ने लगता है। इसी बीच पेंटर की नजर अपनी पत्नी यौन पर जाती है जो इस घर में फंस चुकी थी, इसलिए पेंटर उसे वहां से निकालकर अपनी गाड़ी में बैठा देता है। वहीं दूसरी तरफ ली भी जनरल को मार देता है और अपने साथियों के साथ वहां से चला जाता है। अब इस तरफ हम यौन को देखते हैं जिसका चेहरा आग की वजह से झुलस चुका था। तब ली उसका सर्जरी करवाता है जिससे फिर उसे नया चेहरा मिल जाता है। अब इसके बाद ली सबको बताता है कि वो अब से इन नकली नोटों को नहीं छापेगा और वो बाकियों को देश छोड़कर जाने के लिए कहता है, लेकिन पेंटर उसकी बात नहीं मानता और वहां से चला जाता है। फिर अगले सीन में हम ली को देखते हैं जो पेंटर और बाकी साथियों को अपने आखिरी दुश्मन के बारे में बताता है, जिसे मारने के बाद वो सभी इस देश को हमेशा के लिए छोड़कर चले जाएंगे। फिर आगे हम ली के उस दुश्मन को देखते हैं जिसे मारने के लिए ली पेंटर को एक बैग देता है जिसमें एक बंदूक होती है, लेकिन पेंटर के अंदर उसे मारने की हिम्मत नहीं होती। इतने में वो शख्स बंदूक को देख लेता है, जिस कारण वो पेंटर पर हमला कर देता है, लेकिन ली खुद ही उसे मार देता है। तब पेंटर वहां से जाने लगता है, जिस पर ली उसे रोकते हुए कमरा दिखाता है जिसमें और भी दो लोग होते हैं जिन्हें वो मारने के लिए कहता है, लेकिन इस बार भी पेंटर तैयार नहीं होता। अब इससे लिए एकदम गुस्सा हो जाता है और पेंटर को ही मारने के लिए उसकी तरफ गोली चलाता है, लेकिन पेंटर बच जाता है। और अब हम देखते हैं कि वहाँ पर यौन भी होती है जो ली के बाकी साथियों को मार देती है, जिसके बाद पेंटर भी ली को मार देता है। अब यौन पेंटर को लेके ऐसी जगह पर जाती है जहां पुलिस उसे पकड़ ना सके। जिस तरह से फिर कई महीने बीत जाते, पर एक दिन पेंटर उस जगह से बाहर घूमने के लिए निकलता है और जब वो एक दुकान में कुछ खाने के लिए जाता है तभी वहाँ पुलिस आ जाती है जो उसे पकड़कर अपने साथ ले जाने लगती है। तभी पेंटर की नजर सामने खड़े एक शख्स पर जाती है जो कोई और नहीं बल्कि ली ही होता है, जिसे जिंदा देखकर पेंटर को बहुत आश्चर्य होता है। जिसके बाद हम प्रेजेंट में आ जाते हैं जहां हमें ये पता चलता है कि वो रिपोर्टर योनी है जो पेंटर को छुड़वाने के लिए आई है। वहीं वो पेंटर पर दबाव डालकर ली की तस्वीर बना लेती है, जिसके बाद उस तस्वीर को पूरे शहर में फैला दिया जाता है। अब अगले दिन हो की नजर एक शख्स पर जाती है जो बिल्कुल ली जैसा दिख रहा होता है और वो शख्स पेंटर के कमरे की तरफ भी जा रहा होता है, इसलिए हो को लगता है कि वो शख्स ली ही है और वो उसे पकड़ने के लिए उसकी तरफ भागती है, जहां अपनी टीम की मदद से वो उसे पकड़ भी लेती है। फिर इसके बाद जब उससे उसके बारे में पूछा जाता है तो वो शख्स अपना पूरा नाम कुछ और ही बताता है और काफी देर के बाद हो को भी विश्वास हो जाता है कि ये शख्स ली नहीं बल्कि कोई और है, इसलिए उसे छोड़ दिया जाता है। फिर इसके बाद वो पेंटर की लिखी चिट्ठी को खोलती है जिसमें यौन की तस्वीर बनी होती है जो बिल्कुल रिपोर्टर जैसी होती है, जो देखकर वो बाहर आती है, लेकिन वो रिपोर्टर उसे कहीं नहीं मिलती। साथ ही साथ पेंटर भी गायब होता है, जिसके बाद वो उसे ढूंढने लगती है। वहीं दूसरी तरफ हम यौन को ली के साथ एक शिप पर देखते हैं जो देश छोड़कर भाग रहे होते हैं। जिसी बीच वो ली को पेंटर के बारे में सारी बात बताती है, कि अब वो आज़ाद हो चुका है, जिसके बाद यौन अचानक से उस शिप को रोक देती है, जिस कारण उन दोनों के बीच बहस शुरू हो जाती है। तब ली खुद उस शिप को चलाने के लिए आगे बढ़ता है, पर तभी यौन उसे बॉम्ब दिखाती है जो शिप चालू करते ही फट जाएगा। तभी उन्हें फिर पुलिस की आवाज सुनाई देने लगती है जो उनके ही तरफ तेजी से बढ़ रही होती है। अब इसके कारण ली के पास कोई रास्ता न होने के कारण वो रिस्क लेकर उस शिप को स्टार्ट कर देता है, जो होते ही बॉम्ब फट जाता है, जिसकी वजह से यौन और ली दोनों मारे जाते हैं। दरअसल ली को यह लगा था कि यौन उसे नकली बॉम्ब की धमकी देकर पुलिस से पकड़वाना चाहती है। फिर मूवी के आखिरी सीन में हम पेंटर को देखते हैं जो वापस से उसी जगह पहुंच जाता है जहां पर वो यौन के साथ छिपा हुआ था, जिसी के साथ ये मूवी यहीं समाप्त हो जाती है। अब बात करें इस मूवी की तो इसमें ली और पेंटर इन दोनों का नाम ली ही है और ये दोनों ही पेंटर है, इसलिए मैंने डिस्टिंग्विश करने के लिए मास्टरमाइंड को ली जबकि दूसरे को पेंटर का है। वहीं ली पेंटर से लोगों को मरवाना चाहता था, लेकिन ऐसा ना करने पर वो खुद उसकी जान का दुश्मन बन गया, जिसमें फिर पेंटर ने ली को ही मार दिया। लेकिन भाग्य से वो मरा नहीं और उसने पेंटर को पुलिस से पकड़वा दिया, जबकि पुलिस तो नकली नोट का धंधा करने वाले ली की तलाश में थी। वहीं बात करें कि पेंटर ने वो चिट्ठी किसे लिखी थी तो वो चिट्ठी उसने यौन के लिए लिखा था, जिसमें उसने यौन से मदद मांगी। इसलिए फिर यौन ने रिपोर्टर बनकर उसकी मदद भी की। साथ ही साथ यौन को जनरल के साथ देकर ये भी लगता है कि वो भी इस नकली नोट के काले धंधे में शामिल थी और उसकी करने का सबक उसे अपनी जान देकर चुकाना पड़ा। अब I hope आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन समझ आ गई हो, और अगर नहीं तो मुझे कमेंट में जरूर बताएं। और वहीं दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो जरा भी पसंद आती तो लाइक करना ना भूलिए, क्योंकि आपके लाइक से ही मेरी वीडियो चल पाएगी। और इस वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर करके और चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा मनोबल जरूर बढ़ाए। मिलते हैं अगले एंटरटेनिंग वीडियो पर, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।
आशा है आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले एक्सप्लेनेशन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।